पूद वर डज़िट कम फ्रॉं तो हम जो भी खाना खाते हैं जनरली हम देखने किया तो वह हमें रेस्टरान से आता है या किचिन से आता है लेकिन उस किचन और रेस्टरान में भी तो फूड कहीं से आया हुआ जैसे अगर हम राइस खा रहे हैं तो राइस किचन में नहीं बनाया है, वो किसी खेत में उगा है, वहां से आता है इस चाप्टर में हम यही पता लगाने की कोशिश करेंगे, कि जो भी फूड आइटम्स हम खाते हैं, उनके सोज क्या है, वो कहां से आते है What did you eat at home today? आपने आज घर पे क्या खाया था? मान लो बै बोलता हूँ मैंने आलू का पराथा खाया Find out what your friend ate today आपके दोस्त ने आज क्या खाया ये पता लगाओ तो मान लो कि मेरे दोस्त ने आज खाये पनीर बिर्यानी Did you eat the same kind of food yesterday and today? क्या मैंने कल और आज एक ही तरह का खाया खाया नहीं आज तो किसमाद अच्छी थी इसलिए आलू के पराथे मिल गए कल तो कद्दू की सब्जी मिली थी और पर्सों तो सब्जी नहीं थी सिर्फ दाल से ही काम जलाना पड़ा था We all eat different kinds of food at different times, isn't it? हम सबी अलग-अलग बग पर अलग-अलग तरह का खाना खाते हैं कभी हमालू के पराथे काते हैं, कभी कद्दू की सब्जी काते हैं, कभी दाल खाते हैं, कभी परीर पिर्यानी खाते हैं कभी सांड़िच खाते हैं, कभी पीज़ा खाते हैं, और बहुत सारी variety है खाने की चीजों की काफी वेराइटी है उसमें काफी विविद्था है आपके पास खाने की चीजों के बहुत सारे ओप्शन्स है Activity 1 Ask your friends in the school about the items they would be eating during a day School में अपने दोस्तों से पूछो कि वो दिन भर में क्या-क्या चीज़ें खा रहे होंगे See if you can also get this information from friends staying in different states of India और आपके कोई दोस्त और कोई देश के दूसरे राज्यों में रह रहे हैं तो उनसे भी ये information पता करने की कोशिश करो कि वो लोग दिन भर में क्या खाने वाले है List all the items in your notebook as given in table 1.1 For as many friends as possible अपने सभी दोस्तों से पूछो और ये ये वाली table को भरो चलो मैं एक sample भादेता हूँ पहला दोस्त हुआ किट्टू किट्टू ने क्या खाया पराठा खाया और क्या खाया किट्टू ने दही खाया बिट्टू ने इडली खाया इस तरीके से आप टेबल को भरो ओ कुछ लोगों ने मचली भी खाई है दिट्टेंदू ने खाई फिश तो जब आप अपने दोस्तों से पूछोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे पास खाने की बहुत सारे ओप्शन से हैं बहुत सारी वेराइटी है खाने की बहुत सारी चीज़ है हमारे खाने की चीज़ों में बहुत ज़्यादा वेराइटी है यह सभी फूट आइटम्स क्या चीज के बने हुए अब उस चावल के बारे में सोचो जो कि घर में बना है हम लोग कच्चे चावल लेते है और उसे पानी में उबालते है Just two materials और ingredients are needed to prepare a dish of boiled rice boiled rice बनाने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़े या सामगरी की ज़रूरत बढ़ती है यहाँ पर एक important word है ingredients यानि कि सामगरी किसी भी चीज़ को बनाने के लिए उसके अंदर क्या सामगरी लगाए गई है वो होते है ingredients जैसे boiled rice के ingredients है water and raw rice तो यहाँ पर water और raw rice दो food ingredients हो गए on the other hand some food items are made with many ingredients वहीं दूसरी और कुछ food items को बनाने के लिए हमें काफी ज्यादा ingredients की जरुद परती है to prepare vegetable curry we need different kinds of vegetables salt, spices, oil and so on जैसे हमें सबजी बनाने के लिए पहले तो सबजी चाहिए फिर नमक चाहिए मसाले चाहिए तेल चाहिए प्यास चाहिए पानी चाहिए और पता नहीं क्या क्या चाहिए तो इस paragraph से हमें ये चीज़ क्लियर होती है कि हर food item को बनाने के लिए कुछ ingredients की जरूरत होती है Activity 2 Choose some of the items you listed in table 1.1 and try to find out what ingredients are used to prepare these by discussing with your friends and elders at home अभी ज़ो हमने उपर table बनाई थी उसमें से कुछ food items को लो और उसके ingredients पता कहने की कोशिश करो अपने दोस्तों से और घर में बड़ी लोगों से पूच कर फिश बनाने के लिए हमारे ingredients हैं सबसे पहले तो मचली मचली मर गई है spices यानि की मसाले और water लगेगा salt लगेगा oil लगेगा और फिर उसके बाद उसे में खाऊँगा राइस है तो राइस भी खाऊँगा थोड़ी सी vegetables भी डालनी पड़ेगी यहां पर कुछ examples हमें दिये हुए कि जैसे रोटी बनाने के लिए आटा लगता है और water लगता है कुछ लोग इसमें साथ में salt भी डालते हैं थोड़ा सा तो वो भी एक ingredient हो जाएगा ऐसे कोशिश करो पता करने की कोई भी food item बनाने के लिए क्या ingredients की हमें ज़रत पड़ी होगी What do we find? हमें क्या पता चलता है? Do we find some ingredients common for different food items? क्या हमें पता चलता है कि कुछ ingredients यानी सामगरी सभी food items में common है? जी हाँ बिलकुल है Water almost सभी जगे यूज हो रहा है यह देखो Salt भी लगभग सभी जगे यूज हो रहा है Spices भी बहुत सारे food items में डाले जाते है अब सवाल यह उठता है कि ये सभी ingredients आखिर आते कहां से है और इस chapter का सवाल भी यह है Where does food come from? कर दो कि येूज पैका सवाल आते है और आते है जह है